करने लगे हैं मोड का मोड के केस में जब हमें इंक्लूजिव क्लास इंटरबल दिया होता है तो सबसे पहले इंक्लूजिव को हम exclusive में turn करते हैं exclusive class intervals का बनाते हैं, अब मैं आपको ये question के साथ करके दिखाऊंगी, जैसे हमें question दिया गया है, हमें class दी गई है 20 24 ये हमें class दी गई है, 40 से 24 25 से 29, 30 से 34, 35 से 39, 40 से 44, 50 से 45 से 49 50 से 54, 55 से 59 अब सबसे पहले हम इसको, ये हमें inclusive CD दी है, इसको exclusive में turn करेंगे उसके लिए हम 0.5 यहां से minus करतेंगे and 0.5 यहां पे increase करतेंगे अब हम इसको correct करेंगे यहां से minus करेंगे, 0.5 हमारे पास आएगा 19.5 फिर बढ़ा देंगे, यहां पे increase करेंगे 0.5 बतलब add-on करेंगे, तो आजाएगा 24.5 वैसे ही यहां minus 24.5 यहां पे plus तो यह हो जाएगा 29.5 यहां पे minus 29.5 यहां पे आजाएगा 34.5 फिर यहां पे 34.5 minus और यहां पे minus कर दिया था हमने तो यहां पे अब हम add-on कर देंगे that is 39.5 इसी तरह हम अपनी cds को complete करेंगे यह हो गई हमारी cds करेक्ट कर ली है हमने अपने class and doubles को करेक्ट कर लिया अब हमें साथ में given है frequency वो given है 3, 5, 10, 20, 12, 6, 3, 1, अब mode के लिए जो सबसे बड़ी frequency होगी मतलब जो सबसे जादा time आया है उस series को select कर लेंगे जो की है हमारा 20 तो हम इद हमने यह वाला select कर लिया class interval so हमारे mode का formula क्या है mode represent किया जाता है z के साथ mode का formula है that is l1 plus f1 minus f0 divided by 2f1 minus f0 minus f2 into i कईयों में यहाँ पर c ले लेते हैं same ही बात होती है so जो हमने यह class interval यह वाली series अपने select की है इसमें से यह होगा हमारा f1 यह होगा उपर वाला f0 और नीचे वाला हमेशा लेंगे f2 now l1 इसके lower limit क्या है that is 34.5 लिख देंगे plus f1 f1 क्या था 20 और f0 क्या है 10 minus 10 divided by 2 f1 f1 है 20 मतलब 2 को multiply करेंगे 20 के साथ 2 को multiply करेंगे 20 के साथ minus f0 क्या है that is 10 f2 क्या है that is 12 minus 12 into into क्या करेंगे कितना इन दोनों में difference है i represent करता है इन दोनों में difference है 5 का तो यह हो जाएगा 5 now 34.5 plus यह minus कर देंगे यह आजाएगा हमारे पस 10 यह आजाएगा 40 40 minus 10 30 and 30 minus 30 minus 12 कर देंगे so हमारे पस बचेगा et यह हो जाएगा into 5 now अब क्या करेंगे इसके बाद हम इसके बाद इन सब को solve करके हमारे पस बचेगा 34.5 plus 2. 2. 2.77 अब इसको हम दोनों को आड कर लेंगे इसको आड करके हमारे पास आएगा that is 37.27 so our mode is 37.27 thank you